हेलो दोस्तों नमस्ते गुड मॉर्निंग तो कैसे आप लोग और आई होप सब ठीक होंगे वेलकम तो बैक माई यूटुब चैनल एंड अभी जा रहे हैं मैं खेत हैं चाची मैं और बुवा हल्दी निकालने आपको भी दिखाता है है हल्दी कैसे निकालते हैं हमारे हल्दी आपको उनसे मिलवाती हूं और यहां दूप्या आ गई है नौबजे गौंडार में तो साड़े ग्यारब जाती है तो पहले आपको यहां का मौसन दिखाते हूं है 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 ऐसे रास्तों से जाना है केट में अपर है कोट वह आभी हमारा घर है ज्टे टो प्दान अबेकागी चिर एंदो है अबच जिए रहे है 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 झाता है हुँँआ घार हैं हुँआ तूर तुँआ घार था है झाना तुँआ है का उन्सलां जमेए है हुँआ हुआ है यहां पर इतनी हल्दी तो इनाना निकाल रखी है और अभी यह साफ करने बागी है हल्दी और अभी कुछ निकालने बागी है तो इसकाम को कर लेता है अबेसे करने पर्टैचा को सिसाफ गाइक जोरो को अफरोग देगी है कर दो. तो यहां देखो इतनी गहरा है से खोड़ना पड़ता है हल्दी को तो अच्छा की मिलती है बहुत गहरी रहती है हल्दी अच्छापगा कि हैं रावी को ओावाँ लुत ओावान कि show शीम तो अभी हम आ गए हैं घर पे खाना खाने तो देखते हैं खाने में क्या बना रखा तो आज के खाने में बना है कंडाली का साब अच्छा और पहाड़ में अच्का खाते हैं लोक और अच्छा होते हैं मैं सबसे टिश्ट आओ अच्छा होते हैं कंडाली का हालू तो अभी हम जाए हैं यह बखना के खास के लिए कि बुढ़िए करिसे निकलने के बाद साफ करने के बाद उसके दूरना पड़ता है फीर उसे उबालना पड़ता है आप लोगों को भी चाइए तो ले जाना विक्री काया वैसे दिना आरपूर कर दो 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 झाल झाल